हिंदु धर्म में पूर्णिमा और अमावस्य दोनों का ही विशेश महत्व होता है और ऐसी मान्यता है कि इन दोनों दिन किये गए विशेश शास्त्रिय उपायों का फल जल्द ही मिलता है अगर पूरी विधी विधान से ये उपाय किये जाएं तो फलित सिद्ध होते हैं तो चलिए आज हम आपको अमावस्या से जोड़े कुछ शास्त्रिय उपाय बताते हैं अमावस्या के दिन पूजा का अलग महत्वा होता है और कहा जाता है कि इस दिन कुछ उपाय करने से पूर्ने भी मिलता है और मनो कामनाएं बहुत जल्दी पूरी हो जाती है हर महीने अमावस्या आती है तो अगर आप इस महीने आ रही अमावस्या से फल पाना चाहते हैं तो यहां जानिये कुछ शास्त्रिय उपाय तो हम आपको बताते हैं कुछ शास्त्रिय उपाय अमवस्या के दिन आटे की छोटी-छोटी गोलियां बनाकर तलाब में मचलियों को खिलाएं इससे आपको पुन्न मिलेगा और घर में धन का आगमन होगा ये काम आप घर के बच्चे से करवाएंगे तो और भी फलित सिध होगा अमवस्या के दिन सुबह समय पर उठकर असनान करके हनुमान जी का पाठ करके उन्हें लड़ू का भोग लगाएं अगर पाठ ना करें तो हनुमान बीज मंत्र का जाब भी कर सकते हैं पूजा के दौरान हनुमान जी के सामने चमेली के तेल के दीपक भी जलाएं घर में पूजन के अलावा मंदिर भी जा सकते हैं इस दिन मंदिर जाकर अन्न का दान करें ये सबसे बड़ा पुन्य माना जाता है और इसे अमवस्या के दिन किया जाए तो और भी शुब होता ह अमवस्या के दिन शनी देव के लिए तेल का दान करें इसके साथ काली उड़द लोह का भी दान कर सकते हैं अगर संभव हो तो इस दिन किसी पवित्र नदी में असनान जरूर करें या फिर गंगा जल से असनान करकिने का भी महत्व होता है नेक्ट नाइन स्पिरिच्वाल के रिपोट